Idioms and phrases day 13. Welcome you in this idiom and phrases की डोज वाली क्लास में। आज फिर से हम उसी Never Forgetting Technique से अपनी पांच idioms को लर्न करेंगे। इसमें पहले idiom है with one voice. With one voice, एक आवाज में। अच्छा, जब टीचर हम लोगों को स्कूल में पढ़ाते थे तो कहते थे सब बोलो, सब बोलो, तो एक साथ बोल रहे थे कि नहीं बोल रहे थे? अगर कुछ समझ में आई कि नहीं आई, यस सर, सब लोग बोलते थे यस सर, नहीं आई तो नो सर, एक साथ बोलते थे। और एक साथ बोल रहे हैं इसका मतलब है सब क्या है, सहमत। जब सबको समझ में आई तो सब बोले थे यस सर, नहीं आई तो कुछ बोले कुछ नहीं बोले, और सबने बोला इसका मतलब है सबको समझ में आई, यानी कि सबने यस कैसे बोला, सहमत में बोला। एक दूसरे से क्या थे, सहमत थे। और जब हम एक दूसरे की बातों से सहमत हैं, एक चीजों से सहमत हैं, तब हम एक आवाज में बात करते हैं, एक आवाज में बोलते हैं, सब एक साथ मिलके बोलते हैं। तो एक स्वर में बोलना, सहमत होकर के बोलना, विद वन वॉइस का मतलब है। इन कंप्लीट एग्रीमेंट आपको ऑप्शन में मिलेगा, इन कंप्लीट एग्रीमेंट, उसको टिक करना है, ठीक है। हमारी जो नेक्स्ट idiom है वेट ब्लैंकेट। वेट गीला, ब्लैंकेट कंबल। कंबल के अंदर सोने का मजा ही कुछ और है, ठंडी में मजा आ जाता है ना। लेकिन अगर आपका कंबल गीला हो जाए, सारा मजा एकदम से पानी पानी हो जाएगा, मजे पर पानी फिर जाएगा। और ऐसा कोई इंसान जो आपके मजे का, आपके आनंद का, आपकी खुशी पर पानी फेरता हो, उस इंसान को हम कहेंगे वेट ब्लैंकेट। क्योंकि जो गीला कंबल होगा, हम तो आए थे सोने के लिए मस्त एकदम चद्दर तान के, क्योंकि जो मजा खा पी के सोने में है वो कहां दुनिया के किसी कोने में है, और वही करने हम आए। लेकिन जैसे ही कंबल ताने तो कंबल गीला निकला, अरे सारा मजा गड़बड़ कर दिया उसने। तो यानी अगर कोई इंसान जो आपकी मौज मस्ती पर पानी फेर दे, is called wet blanket, a person who discourages enjoyment or enthusiasm. Okay, next idiom is tie the knot. Tie the knot. Knot मतलब गांठ, टाई मतलब बांध लो, नॉट बांध लो, गांठ बांध लो। गांठ कहां बांधते हैं? शादी में गांठ बांधते हैं कि नहीं बांधते? सात जन्मों की गांठ बंधवाई जाती है, बंधवाई जाती ना। तो टाई द नॉट का मतलब होगा विवाह कर लेना, शादी कर लेना, get married, very easy to remember. Next is butter fingers. Butter fingers क्या है? बटर फिंगर, बटर मतलब मक्खनदार उंगलियां।
अगर किसी की उंगलियां मक्खनदार हैं, बिल्कुल मक्खन जैसी मुलायम है, मक्खन जैसी हैं, इसका मतलब है उसने अभी किसी चीज को अच्छे से किया, मतलब उसने कोई काम धाम अच्छे से नहीं सीखा है, उसके हाथों में अभी वो पावर नहीं है कि कुछ काम अच्छे से कर सके, उंगलियां बिल्कुल मक्खनदार हैं, इसका मतलब है वो कामों में अनाड़ी है, कुछ भी करने में अनाड़ी है। तो कोई इंसान जो अनाड़ी होगा उसे कहेंगे बटर फिंगर्स, यानी ये अभी इसके हाथ, अभी इसकी उंगलियां इस काम पे नहीं बैठी हैं। बोलते हैं ना टाइपिंग सीख रहे, कहते हैं कीबोर्ड पर उंगलियां बैठा लो, जिस काम को करते हैं कहते हैं हाथ बैठ गया है। हाथ बैठ गया है का मतलब है कि उसकी उंगलियां उस पर अच्छे से फिट हो गई है, वो किसी काम को अच्छे से कर ले रहा है। लेकिन अगर मक्खनदार उंगलियां तो बैठेगी कहां, फिसलेंगी फिसलेंगी फिसलेंगी, और जब फिसलेंगी तो फिर अनाड़ी ही होगा वो ना, इसलिए बटर फिंगर्स मतलब अनाड़ी होना, टू बी क्लमसी। और होता है बटर फिंगर्स का मतलब, बटर फिंगर का मतलब है अगर आपकी उंगलियां मक्खनदार हैं तो आप कोई चीज को अच्छे से पकड़ नहीं पाओगे, तो वो चीज बार बार गिरती जाएगी। तो अगर कोई चीजों को हमेशा गिरा रहा है ना, उसे भी कहा जाएगा butter finger. A person who always drops thing. अगर कोई ऐसा इंसान है जो हमेशा कोई ना कोई चीज को गिराता है, उसे कहा जाएगा बटर फिंगर में, ठीक है। तो बटर फिंगर वो है। हमारी जो लास्ट इडियम आज की है, all bark and no bite. All bark हमेशा, सब हमेशा, आल का मतलब यहां पे हमेशा समझो, ठीक है, हमेशा बस भौंकता है, भौंकता है, भौंकता है, नो बाइट, काटता नहीं है। क्लियर है कि बस भौकाल बनाता है, बस फेंकता है, बस कहता है और काटता नहीं, मतलब करता नहीं है। भौंकता है तो काटना भी चाहिए, लेकिन भौंकता है तो काटता नहीं, मतलब कहता तो है बट करता नहीं। भौंकना एक धमकी हो सकती है, कुत्तों की भौंकना धमकी होती है। तो भौंकता है, धमकी देता है, लेकिन करता नहीं है। तो सिर्फ बातें या धमकी काम नहीं। फुल ऑफ टॉक और warning but low on action. बात तो बहुत करता है बट एक्शन नहीं करता। It's called all bark and no bite. Okay dear, I hope आपको आज की idioms भी समझ में आई होंगी। आई है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आपको idioms and phrases का Daily Dose मिलता रहे। तब तक आप इनको याद करके कहीं नोट बना लो, लिख लो सारे idioms and phrases को। आपने और क्लासेस नहीं अटेंड करी हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, आप देख लीजिए। और हम मिलेंगे नेक्स्ट डे नई पांच idioms and phrases के साथ।